Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो मैं आप लोगों के लिए आ गया हूँ गाइस मैच कवर करने, जो कि खेला जाएगा हीरो इंडियन सुपर लीग का हैदराबाद वर्सेस एफसी गोवा के बीच एक घंटे अट्ठाईस मिनट बाद। तो गाइस बात करूँ इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद कहाँ मिलेगी। इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream11 teams. तो आज का डे थोड़ा एवरेज है अपने लिए, क्योंकि क्या हो रहा है कि आज का आजकल अनएक्सपेक्टेड मैच जा रहे हैं, मतलब सोच से बिल्कुल उल्टे। अगर जीएल खेलते हो ना तो जो दिमाग में आ रहा है उसका उल्टा करने की एक बार कोशिश करना, क्योंकि गाइस ये मैं दो बार ट्राई कर चुका हूँ कि मतलब जो हम सोच रहे हैं वो नहीं हो रहा। जो हम सोचते हैं फुटबॉल में ये टीम क्लीन शीट मारेगी, क्लीन शीट दूसरी टीम मार जाती है, और मतलब ओपोनेंट टीम। तो इसलिए मैं अपनी तरफ से बेस्ट देने की कोशिश करूँगा, बट हर मैच तो कोई नहीं जीत सकता। अगर आपको सारे मैच जीतने हैं देन आप, मैं आपको बोलूँगा मेरे ग्रुप में ना ही जुड़िए, क्योंकि सारे मैच कोई भी नहीं जीत सकता। ओनली मैं आपको ये कह सकता हूँ कि मैं आपको eighty to ninety percent winning करवा सकता हूँ, वो भी अगर मैं मतलब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा भी मैं कोशिश की है इस मैच के अंदर, फिर भी क्रेडिट मेंटेन नहीं हो रहे। एक तो क्रेडिट की बहुत प्रॉब्लम है, जितना ही शुरू में आदत डाल देते हैं ना क्रेडिट लो की, एंड एंड में प्लेयर की जितनी परफॉर्मेंस अच्छी होती जाती है उतने ही क्रेडिट ये बढ़ाते जाते हैं, जिस कारण भाई सारा पंगा हमारे ऊपर आता है, क्योंकि क्रेडिट मेंटेन करना सबसे मुश्किल है इस वाले मैच में जो इंडियन आईएसएल है। तो देखते हैं क्या होता है, अभी तक तो किसी तरह मेंटेनेंस की है। तो आगे से बात करूँ गोलकीपर की, एम नवाज़। एम नवाज़ एक एवरेज गोलकीपर है। आपको पता है ये इतने मैचेस से क्यों नहीं चलता आ रहा है, क्योंकि एफसी गोवा अपनी टीम फॉर्म में रह चुकी है। लेकिन पिछला मैच एटी के एम बी के साथ भी इनका एक बार हुआ था, जो कि आप देख सकते हैं ये रहा, वो था सोलह दिसंबर का मैच जिसमें इन्होंने एवरेज खेला। लेकिन जब पिछला मैच होता है इनका जमशेदपुर के साथ, जमशेदपुर के सामने इन्होंने भी एवरेज खेला। तो देखा जाए तो आईएसएल में जितनी भी टीम्स हैं ओवरऑल उनके साथ ये भिड़ चुकी है टीम, बस आज भिड़ेगी हैदराबाद के साथ। तो देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, क्योंकि गोवा की स्टार्टिंग तो अच्छी थी बट एटलीस्ट लास्ट में डाउन हो गई। तो आगे से बात करूंगा डिफेंडर की, यहाँ से लूंगा एफसी गोवा का एक डिफेंडर जिसका नाम है एविन गोरिडा गोंजालेस। तो गाइज ये प्लेयर के अंदर आपको एक रेयर चीज़ क्या मिलती है, अगर इस टीम की, मेरे को हमें भी नहीं पता कि कौन जीतेगा शुरू में, क्या पता जीत की बात अलग है, मैं कहता हूँ दोनों में से जोन सी मर्जी टीम जीते उसको अलग कर दो। आपको सोचना है कि दोनों में से कौन सी टीम डिफेंडर साइड में क्लीन शीट मारेगी। इसमें क्लीन शीट के लिटिल चांस है, क्योंकि आईएसएल में लिटिल चांस रहते हैं, मैंने बहुत बार नोटिस किया है। अगर आप कभी भी प्रीमियर लीग खेल लेना तो आपको चांस रहेगा कि भाई गोल हो गया, गोल हो गया, लेकिन आईएसएल में मैं ये कहता हूँ कि क्लीन शीट लगनी साठ परसेंट के चांस तो रहते ही हैं। तो इसलिए मैं इस प्लेयर को इसलिए ले रहा हूँ, अगर क्लीन शीट लगती है तो ये प्लेयर बहुत काम आने वाला है आपके। और आगे से बात करूँ ए राय की, अब वहीं से ए राय को ले लो। मैं क्या देखो क्या सोचेंगे हम, हम ऊपर से अगर उनका प्लेयर की तारीफ कर रहे हैं तो नीचे देखो ना हैदराबाद का टॉप का प्लेयर ए राय, जो कि क्रेडिट इशू सिर्फ इनके कारण हुआ है, क्योंकि जितने क्रेडिट्स ये बढ़ाते जाएंगे इस ऑप्शन से तो हमारे को आगे चल के उतनी प्रॉब्लम होगी। तो आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जे केविन डोनाची। जे केविन डोनाची को मैंने पिछले मैच में लिया था इस प्लेयर के बजाय, इसी की टीम का प्लेयर है, इसके क्रेडिट ज़्यादा है, जिसका नाम है आई गैरिटो गोंजालेस। इसकी जगह मैंने लिया था जे केविन डोनाची और ये मेरे लिए बहुत अच्छा निकला। मतलब भले ही मैं कहता हूँ इस बंदे ने उससे आठ नौ पॉइंट ही ज़्यादा दिए, लेकिन वो आठ नौ पॉइंट ही मेरे लिए लाखों पॉइंट के बराबर थे। मैं आपको साफ बता दूं क्योंकि विनिंग एक पॉइंट से होती है और मैं हर ओपोनेंट से नौ नौ दस दस पॉइंट आगे था। और आगे से बात करूं नेक्स्ट प्लेयर की, एस गामा। एस गामा आपको बता, मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये प्लेयर एक एवरेज डिफेंडर है। अगर आप सोच रहे हैं कि ये बंदा गोल करेगा, डिफेंडर के ऊपर गोल का बटन मत डाला करो, क्योंकि गाइस डिफेंडर को अगर गोल होता भी है तो सैल्यूट है भाई जो डिफेंडर गोल करते हैं। लेकिन इस मैच के अंदर आप देखा करो कि कौन सा डिफेंडर असिस्ट कर सकता है, तो इसके खाते में असिस्ट ज़्यादा नहीं है गामा के, लेकिन गामा के खाते में एस मतलब देखा जाए तो ऑल ओवर Dream11 पॉइंट्स अगर आप देखोगे तो वो ठीक है। और आगे से बात करूँ एन पुजारी की, ये है क्रेडिट इशू का प्लेयर। आई थिंक अगर आज इस प्लेयर की वापसी होती है तो थोड़े क्रेडिट बच जाएंगे, अगर इसकी वापसी नहीं होती तो मुझे क्रेडिट मेंटेन करने के लिए कोई बड़ा प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा। और कोई बात नहीं, आराम से करूँगा। अरे देखो हमारे साथ क्रेडिट इशू अकेले के साथ नहीं है, जितने खेलते हैं उनके साथ सबके साथ है, तो वो भी तो कुछ करेंगे, तो इसलिए छोड़ दो एक बार क्रेडिट इशू को। इस प्लेयर को नॉर्मली लो, सेव एंड वेट करके रखो, क्या पता है प्लेयर ना भी खेले, क्योंकि पिछले मैच में नहीं खेला, परफॉर्मेंस तो में गिरावट थी। और आगे से बात करूँ मिडफील्डर की, जे ऑर्टिज मेंडोजा। तो गाइस जे ऑर्टिज मेंडोजा दिखने में मिडफील्डर है लेकिन खेलता है स्ट्रेट फॉरवर्ड साइड, तो इसलिए गोल होने के 80% चांस है इस प्लेयर द्वारा। बट ओपोनेंट टीम का भी एक खतरनाक प्लेयर जो कि बिल्कुल इसकी तरह ही खेलता है, जिसका नाम है एच नर्जरी। इन दोनों के अंदर कोई डिफरेंस नहीं है, बस वो अलग अलग टीम की है। दिखने में मिडफील्डर है लेकिन मैंने आपको बोला ना खेलते हैं ये फ्रंट साइड, तो फ्रंट साइड के हमेशा हमेशा गोल रहने के चांस रहते हैं, गोल करने के हमेशा गाइस। मतलब अगर गोल गोल हुआ भी तो आपको पहले मन में यही आएगा कि भाई ऑर्टिज मेंडोजा ने किया होगा या फिर आगे से ई किसी और ने किया होगा, तो आपके मन में सबसे पहला चांस ही मिडफील्डर और स्ट्रेट फॉरवर्ड आएगा। ई बीडिया की बात करूँ, ई बीडिया ने पिछले मैच के अंदर एक असिस्ट की थी जिसमें कि ये बासठ पॉइंट दे गया, तो वो बहुत सही है, 62 पॉइंट्स बहुत सही हैं। और आगे से बात करूँ जे विक्टर की, जे विक्टर ने प्रीवियस मैच के अंदर विदाउट गोल विदाउट असिस्ट छप्पन पॉइंट दे दिए थे और जीएल में अपना मेन रोल पाया था। मेन रोल मतलब Dream11 जो एक टीम है, मतलब ड्रीम टीम, उसके अंदर इसने मेन रोल पाया। और आगे से बात करूँगा स्ट्रेट फॉरवर्ड की, आई एंगुला एल्बोंगिया। तो गाइज ये पिछले मैच के अंदर ये वाला प्लेयर दो गोल कर गया और काफ़ी लोगों को लगा कि मैंने कैप्टन बहुत गलत चुन लिया। मतलब अभी अभी सत्तर मिनट का मैच निकला था तो लोग कह रहे भाई कैप्टन कुछ नहीं करके गया, हार गए हार गए। तो अब देखो मैं एक्चुअली रिप्लाई तो दे नहीं पाता क्योंकि मैं अगले मैच की तैयारी कर रहा होता हूँ, आपको लगता है कि भाई बात नहीं करता, मैं रिप्लाई दे ही नहीं पाता। ऐसा नहीं कि आपके साथ काफ़ी कम रिप्लाई दे पाता हूँ, जो भी मेरे को दिख जाते हैं ऊपर मैसेज। तो वहाँ पर आपको बता दूँ, इस प्लेयर ने सत्तर मिनट के बाद एक गोल लास्ट मिनट में भी किया था, फिर पता चला था कि क्यों इसको मैंने कैप्टन रखा था। देखो मैं अपनी तरफ से जान के नहीं आपको हरवाता कि मैं इसको क्यों कैप्टन रख दूंगा, जो दिमाग में आ रहा था मैं वो करता हूँ। ये नहीं कि भाई सबकी टीम देख ली फिर बना दी, ऐसा मैं करता ही नहीं, क्योंकि मेरी टीम ऑलरेडी काफ़ी पहले तैयार हो जाती है, बस लीक होने का चांस रहता है तो मैं लास्ट में भेजता हूँ। आगे से बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, आज फिर वही कैप्टन रखूँगा, आई एंग्लो अल्बोंगिया and vice captain J Ortiz Mendoza. तो ये रही मेरी टीम गाइस, मिलता हूँ अगली वीडियो में। अभी के लिए ये वाली टीम सेवन वेट करके रखो, लास्ट टीम में आपको मिनट में अपडेट कर दूंगा पाँच छः मिनट पहले। तो गाइस मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।